Hey there, press the bell icon and never miss a video on cybersecurity and technology.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंश और आप देख रहे हैं bitten tech यूट्यूब चैनल। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको buffer overflow का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस किया था, तो वो आखिरी वीडियो नहीं होगा। यहाँ पर मैं उसको पूरा आखिरी तक समझाने वाला हूँ, buffer overflow को खत्म करने वाला हूँ डीप में और बहुत ही कॉम्पिटिटिव लेवल तक आपको समझाऊंगा। तो इसके लिए मुझे काफ़ी सारे प्रीरिक्विजिट्स आपको बताने पड़ेंगे, like CPU architecture, machine instruction, memory management और प्रोसीजर कॉल्स कैसे काम करते हैं, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो सकता है, मैं पहले बता दूं, क्योंकि आपको असेंबली से और सी से पाला पड़ने वाला है आपका। तो प्लीज़ ध्यान से पढ़िएगा, एकदम दिमाग लगा करके, क्योंकि ये कंसेप्ट मैं बोलूंगा नहीं कि ईजी होने वाला है, ठीक है। मैं जितना हो सके उतना इजी करने की कोशिश करने वाला हूं। तो यहां पर प्रीरिक्विजिट हम लोग बात करते हैं कि पहले आपको क्या जानना जरूरी है। बफर तो आपने जान लिया, ओवरफ्लो भी जान लिया कि क्या होता है, लेकिन कैसे होता है वो आगे की वीडियोस में देखेंगे। अभी ये देखते हैं कि पहले जब हम लोग प्रोग्राम लिखते हैं, जब कोड करते हैं और जब वो रन होता है तो वो कैसे होता है, मेमोरी में कैसे एलोकेट होती है चीजें सारी, और डेटा और कोड कैसे एलोकेट होता है मेमोरी में, वो भी हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो जो Call Stack है, जो स्टैक डेटा स्ट्रक्चर है, वो आज पढ़ने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको मैं स्टैक के बारे में बताऊंगा कि अगर आपको स्टैक नहीं पता तो स्टैक एक डेटा स्ट्रक्चर है जो कि लास्ट इन फर्स्ट आउट पे बेस्ड है। मतलब आप, मतलब क्या होता है कि कभी-कभी आप बुक्स रखते हो एक के ऊपर एक, ठीक है। आप एक के ऊपर एक आपने बुक्स रखी, जो आपने लास्ट बुक रखी उसको आप सबसे पहले पढ़ते हो या सबसे पहले निकालते हो उसको, एकदम जो नीचे आपने रखी है वो जो सबसे पहले आपने रखी थी वही तो नहीं निकालते ना। नॉर्मल केस में आप सबसे ऊपर वाली निकालते हो। तो लास्ट इन मतलब जो सबसे लास्ट में डाली थी वो सबसे पहले निकाली आपने। तो स्टैक भी वैसे ही काम करता है, जो चीज सबसे लास्ट में ऐड होगी वो सबसे पहले निकलेगी या सबसे पहले रेफरेंस होगी बोल सकते हो। तो Call Stack क्या है, मतलब मतलब सीपीयू में बोला जाता है और प्रोग्राम्स में बोला जाता है कि Call Stack है, मतलब स्टैक क्यों नहीं बोल रहे हैं, Call Stack क्यों बोल रहे हैं। तो देखो इसका मतलब ये है कि आपने सुना होगा फंक्शन कॉल। अब आप जब कोड करते हो तो फंक्शन कॉलिंग होती है। अब फंक्शंस बहुत सारे होते हैं, ऐसा नहीं कि मैंने एक ही फंक्शन लिखा है अपने कोड में और मैंने रन कर दिया उसको। अलग-अलग तरीके से फंक्शन कॉल्स होते हैं। एक फंक्शन में दूसरा फंक्शन लगा दिया, दूसरे में तीसरा, फिर तीन चार बार कॉल कर रहा हूं मैं उसको। तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर है प्रोसीजर कॉल का, मतलब फंक्शन को आप प्रोसीजर भी बोलते हो, उसको आप रूटीन भी बोलते हो, उसको आप बहुत सारे नामों से जानते हो यार। मतलब जब भी मैं बोलूंगा ना रूटीन या सब रूटीन या प्रोसीजर, वो सब फंक्शन ही होते हैं, ठीक है, अलग-अलग नाम है उसके। तो यहाँ पे बोला है कि जो Call Stack है वो एक्टिव सब रूटीन्स की इंफॉर्मेशन स्टोर करता है। सब रूटीन्स मतलब वही आपका जो कोड है उसमें बहुत सारे फंक्शंस है, तो वही फंक्शंस को हम लोग सब रूटीन्स बोल सकते हैं। और इसका यूज क्यों किया जाता है, क्योंकि मेन आप ये बात अगर कोड करते हो तो जानते होगे, क्योंकि जब फंक्शन कॉल किया जाता है तो हम लोग एकदम दूसरे मेमोरी लोकेशन पर चले जाते हैं, मतलब उसका असेंबली कोड होता है जंप, तो जंप इंस्ट्रक्शन मिलता है तो किसी और मेमोरी एड्रेस पे चले जाते हैं हम लोग। तो लेकिन जब वो फंक्शन जो हमने कॉल किया, जब वो कंप्लीट कर लेगा अपना एग्जीक्यूशन, तो वापस कहां पे आना है, तो मतलब जहां से मैंने कॉल किया था उसी के जस्ट नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करना पड़ेगा ना, तो वो वैल्यू कहीं पे स्टोर करनी पड़ेगी। तो उसी वैल्यू को स्टोर करने के लिए हम लोग Call Stack की मदद लेते हैं, और ये ट्रैक रखने के लिए कि कौन सा सब रूटीन कहां पे कंट्रोल रिटर्न करना चाहिए प्रोग्राम में जब वो एग्जीक्यूशन कंप्लीट कर लेगा। तो उसका मेन रीजन ये होता है Call Stack रखने का। और ये हमेशा मतलब ज़रूरी नहीं है कि Call Stack जो होगा, जो उसका स्ट्रक्चर होगा वो हर सीपीयू Architecture में सेम होगा। यहाँ पर आप जानते हो बत्तीस बिट के सिस्टम्स होते हैं, सिक्सटी फोर बिट के सिस्टम्स होते हैं, इंटेल के होते हैं, ए आर एम, ए एम डी, बहुत सारे अलग अलग टाइप के लोगों ने बनाए हुए हैं। तो सबका अपना अपना काम करने का तरीका है, बहुत छोटे छोटे चेंजेस हैं लेकिन हर समय सेम नहीं होता है। बत्तीस बिट का मैं यहाँ पर बता रहा हूँ आपको, x86 architecture की बात करेंगे हम लोग इस वीडियो में, ठीक है। तो हर एक्टिव सब रूटीन, एक्टिव की बात मैं कर रहा हूं जो स्टैक में है, मतलब स्टैक मतलब मेरे प्रोसेस के लिए एलोकेटेड है वो Call Stack, तो मेरे प्रोसेस के एड्रेस स्पेस में जब तक वो सब रूटीन है तो वो मेरा एक्टिव सब रूटीन कहलाता है, ठीक है, जो Call Stack में होता है। तो स्टैक में आप जानते हो कि दो ऑपरेशंस होते हैं। यहां पर जैसे जैसे हम लोग फंक्शन कॉल्स करेंगे वैसे वैसे उस हिसाब से एलिमेंट्स ऐड होंगे स्टैक में, और कुछ एक पोर्शन जो Call Stack का है वो एक प्रोसीजर के लिए रिजर्व्ड होगा, उसको Stack Frame बोला जाता है। तो हर सब रूटीन का एक Stack Frame होगा, एक पार्ट होगा Call Stack का जो वो रिजर्व करके रखेगा जब तक वो एग्जीक्यूशन फिनिश ना कर दे। तो दो ऑपरेशंस होते हैं। पुश आप जानते हो कि जो स्टैक है उसके टॉप में एलिमेंट ऐड करना, और जो पॉप है मतलब टॉप से रिमूव करना। हर चीज टॉप से ही होगी, नीचे से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है, तो टॉप से ही करना है, ठीक है। तो बेसिक चीज थी। तो मैंने आपको ये पहले बताया हुआ है कि जो सी का जो मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन है, कि जो स्टैक है, जो हीप है, वो किस तरीके से एलोकेट होते हैं। स्टैक जो है वो हाई मेमोरी से लो मेमोरी ग्रो करता है, मतलब जैसे ही आप मतलब कोई फंक्शन कॉल करोगे तो वो हाई से लो जाएगा, ठीक है। इसको समझना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि काफ़ी लोग नीचे से ऊपर लेकर के जाते हैं, फिर ऊपर से नीचे लाते हैं, तो मुश्किल हो जाता है कि समझना कि लो एड्रेस है कि हाई एड्रेस है। तो मैं बता दूं, फिर से याद रख लेना कि जो स्टैक है वो हाई मेमोरी एड्रेस से लो मेमोरी एड्रेस ग्रो करता है, वैसे वैसे वो एलोकेट करेगा अपने अंदर चीज़ें। अभी हम लोग हीप नहीं देख रहे हैं, अभी हम लोग कोई और टेक्स्ट डेटा नहीं देख रहे हैं, सिर्फ स्टैक देख रहे हैं। अब यहाँ पे मैंने दो फंक्शन डिफाइन किए हुए हैं, तो ये समझने के लिए डिफाइन किए हैं कि कैसे कॉल्स होता है फंक्शन कॉल। एक फंक्शन है फंक वन, वो दो लोकल वेरिएबल इंट्रोड्यूस कर रहा है, मतलब एलोकेट कर रहा है। तो ए और बी के लिए मेमोरी एलोकेट हो जाएगी फंक्शन वन में, फंक वन में, लोकल वेरिएबल्स हैं ये, ठीक है। उसके बाद उसने फंक टू को कॉल किया है, तो ये प्रोसीजर कॉल है। अब जो कंट्रोल है वो फंक टू पे जाएगा, अब जो फंक टू है उसने खुद दो लोकल वेरिएबल सी और डी डिक्लेयर किए हैं और उसके लिए फिर मेमोरी एलोकेट होगी स्टैक में। उसके बाद फिर से उसने दूसरा मतलब तीसरा फंक्शन कॉल किया है फंक थ्री। अब ये फंक थ्री जो होगा कुछ भी वो एग्जीक्यूट करेगा। अब जब वो फिनिश करेगा एग्जीक्यूशन तब जाके फंक टू का एग्जीक्यूशन फिनिश होगा, क्योंकि जब तक फंक थ्री पूरा एग्जीक्यूट नहीं हो जाता कंट्रोल यहां पर वापस नहीं आ सकता। तो इन सब चीजों का ध्यान रखने के लिए कि कौन सा फंक्शन किसने कब कॉल किया और किसको पहले एग्जीक्यूट करना है, किसको बाद में करना है, कहां पर रिटर्न करना है, ये सब काम है Call Stack का। वो डेटा स्ट्रक्चर बेस्ट है हमारे लिए। तो यहां पर आप बता सकते हो कि कौन सा फंक्शन सबसे पहले कॉल होगा, सबसे पहले फिनिश करेगा एग्जीक्यूशन, वो है फंक थ्री, और उसके बाद फंक टू, और फिर उसके बाद आखिरी में फाइनली फंक वन। डिफाइन सबसे पहले फंक वन को किया है, लेकिन एग्जीक्यूट सबसे पहले कौन सा हो रहा है, फंक थ्री। यहां पर मैं एक और चीज बता दूं आपको, यहां पे जो कंट्रोल है वो इस तरफ चले गया, ठीक है, यहां से लेके इस तरफ चले गया। अब जब वापस आएगा फंक टू जब कंप्लीट कर लेगा तो वापस कहां पे आना है उसको पता होना चाहिए कि जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो ये एग्जीक्यूट करना है जब फंक टू से कंट्रोल वापस आता है तो। लेकिन पता कैसे चलेगा, वही चीज हम लोग स्टैक में स्टोर करते हैं, इसीलिए हम लोग काम में लेते हैं हमारा फंक्शन Call Stack, ठीक है। तो यहाँ पर समझने के लिए एक और डायग्राम है सिंपल सा कि फंक वन है, उसने टू को कॉल किया तो वन जो है सबसे पहले ऐड होगा स्टैक में, ठीक है, क्योंकि पहले वो कॉल हुआ है। उसके बाद उसने टू को कॉल किया तो उसके ऊपर ऐड हो जाएगा टू। ये तो आप जानते ही हैं कि स्टैक ऐसे ही काम करता है, ऊपर में ऐड होगा। उसके बाद टू ने थ्री को कॉल किया तो थ्री यहाँ पर ऊपर ऐड हो गया। अब यहाँ पे थ्री, थ्री में कुछ नहीं है, थ्री ने किसी को कॉल नहीं किया, सिर्फ Call Stack बोल दिया। अब अगर वो एग्जीक्यूट करना खत्म कर लेगा तो वो पॉप हो जाएगा स्टैक से, पॉप हो जाता है। उसके बाद फिर तब जब टू खत्म होगा तो ये टू पॉप हो जाएगा, उसके बाद वन पॉप हो जाएगा, फिर कंप्लीट हो जाएगा एग्जीक्यूशन, फिर हमारा प्रोग्राम जो कोड है वो सक्सेसफुली टर्मिनेटेड, मतलब कोई इंटरप्ट वगैरह नहीं आया तो वो सक्सेसफुल हो जाएगा। तो ये ऐसे काम करता है। खैर इसको डिटेल में समझेंगे आप। अब मेन बात यहां पर आती है रजिस्टर्स की, सीपीयू रजिस्टर्स ये क्यों यूज होते हैं? ये टेम्पररी डेटा स्टोर करने के लिए यूज होते हैं। और डेटा का मतलब मेरा सिंपल ये नहीं है कि मैं int a equal to ten store करूं, int b equal to twenty store करूं, या हो सकता है कि इंटरमीडिएट रिजल्ट्स इसमें स्टोर्ड हों a plus B के, a minus B के। लेकिन एक और चीज यहां पर स्टोर होती है सबसे ज्यादा, मतलब फ्रीक्वेंटली वही स्टोर होता है जो है एड्रेस, चीजों की एड्रेस स्टोर करना। क्योंकि दो बातें होती हैं, आप या तो किसी चीज को पॉइंट करते हो या तो उसी चीज को होल्ड करते हो। आपने अगर टेन वैल्यू स्टोर की हुई है तो आपका मेमोरी में कोई एड्रेस होगा, मतलब मुझे पता है कि ए की जो वैल्यू है वो टेन है, लेकिन उसको एक्सेस कहां से करना है मेमोरी में, तो ए का एड्रेस क्या है वो मेरे को स्टोर करना पड़ेगा। तो इसीलिए हमारे रजिस्टर्स काम आते हैं वहां पे एड्रेसेस वगैरह स्टोर करने के लिए। अब जब भी मैं पॉइंट बोलता हूं ना, तो पॉइंट का मतलब वही है। देखो यहां पर ये इसने बोला है पॉइंट, ESP ने।
पेन है, ओके। ESP ने बोला है पॉइंट। पॉइंट का मतलब ये है कि ये एड्रेस स्टोर कर रहा है। किसका एड्रेस स्टोर कर रहा है? टॉप ऑफ द स्टैक का। ये हमेशा टॉप ऑफ द स्टैक को ही होल्ड करेगा। इसका फुल फॉर्म है एक्सटेंडेड स्टैक पॉइंटर। ये हमेशा टॉप ऑफ द स्टैक को ही पॉइंट करता है, ठीक है। जैसे जैसे आप एलिमेंट्स ऐड करोगे वो वैसा अपडेट होता रहेगा, फिर मतलब टॉप में ही जाएगा वो। और लोअर मेमोरी लोकेशन मैंने क्यों बोला है, क्योंकि आप जानते हो कि स्टैक हायर एड्रेस से लोअर एड्रेस पे ग्रो होता है, तो जब वो ग्रो होगा तो लोअर पे ही जाएगा ना, टॉप तो लोअर पे ही होगा उसका, इसीलिए। उसके बाद है EIP, extended instruction pointer. ये एड्रेस, ये भी एड्रेस स्टोर करता है नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का। आप जानते होंगे सीपीयू का एक प्रोग्राम काउंटर होता है, तो उसके जैसे ये यहाँ पर EIP, जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन मेरे को एग्जीक्यूट करना है ना, वो ये स्टोर करता है। और ये एक रीड ओनली रजिस्टर है, यहाँ से आप वैल्यू सिर्फ रीड कर सकते हो, डाल नहीं सकते इसमें, खुद से ही जाएगी वहां पे। तो आपको मैंने बताया था कि buffer overflow में रिटर्न एड्रेस को मॉडिफाई किया जाता है, तो हमारा मेन टारगेट यही है, ये वाला रजिस्टर, मतलब ये अगर ओवरराइट हो गया तो हमारा काम हो जाएगा। तो रिटर्न एड्रेस बोल सकते हो यहाँ पे EIP में स्टोर होती है, ठीक है। जो भी नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन होगा करंट के बाद, वो जो एग्जीक्यूट करना है वो EIP में स्टोर होता है। अब उसके बाद EBP, ये भी ESP के सिमिलर है, लेकिन ये ESP क्या था कि top of the stack store कर रहा था, ये base of the stack frame store कर रहा है। मैंने बोला था कि Stack Frame जो है वो एक सब रूटीन को असाइंड होता है, बहुत सारे Stack Frames होते हैं एक पर्टिकुलर पॉइंट पे स्टैक में, मतलब हो सकते हैं, होते नहीं है, हो सकते हैं। तो ये बेस को पॉइंट करता है। अब बेस इसका क्या काम है, क्यों काम है, ये हम लोग डायग्राम में देखेंगे, ठीक है, जब हम लोग इसको रन टाइम करके देखेंगे। अब मैंने यहाँ पर एग्जांपल के लिए दो फंक्शन लिए हैं, तो इसके लिए मुझे व्हाइट बोर्ड पे जाना पड़ेगा। व्हाइट बोर्ड से आपको मैं समझाता हूँ कि कैसे रजिस्टर वगैरह की एड्रेस यहाँ पे स्टोर होगी। तो ये मेरा, मैं इसको मिनिमाइज कर लेता हूँ, मैं अपना व्हाइट बोर्ड खोलता हूँ यहाँ पे और ये मिनिमाइज कर लेता हूँ। तो ये मेरा कंसर्न है आज का। मेन है एक फंक्शन जिसमें दो लोकल वेरिएबल्स हैं और एक फंक फंक्शन है जिसको मेन ने कॉल किया है। तो उस, उसने कुछ आर्ग्यूमेंट्स दिए हैं, कुछ पैरामीटर्स दिए हैं ए बी के नाम से, तो फंक उसको उनको रिसीव करेगा। फिर उसने खुद से दो लोकल वेरिएबल इंट्रोड्यूस किए हैं यहाँ पे और फिर वो एग्जीक्यूट होके वापस आएगा मेन पे। तो ये इसका जो Call Stack है वो कैसे बनेगा, किस ऑर्डर में बनेगा, वो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, एक Call Stack बनाता हूँ मैं। तो मैं ऊपर से चालू कर रहा हूँ, ठीक है। नॉर्मल क्या करते हैं लोग, जो स्टैक है ना उसको नीचे से चालू करते हैं, नीचे ऐड करेंगे फिर उसके ऊपर, फिर उसके ऊपर। लेकिन हाई मेमोरी एड्रेस मैंने बोला, इसलिए मैं ऊपर से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो इसको गलत मत समझना, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, देखो यहाँ पर जो मेमोरी एड्रेसेस हैं Zero X F F F ऐसे करके। तो ये हायर एड्रेस है और मैं अब नीचे आऊँगा यहाँ पे zero x zero zero zero. ये एग्जैक्टली एफ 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 या ज़ीरो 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 नहीं होगा क्योंकि हमारा जो Call Stack है वो एक पार्ट होता है आपकी मेमोरी का, तो पूरा एकदम ज़ीरो नहीं होगा, लेकिन ये लोअर एड्रेस है ये समझ लो। तो जो स्टैक है आपका ये नीचे की तरफ ग्रो हो रहा है, ये आपका Call Stack है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि फंक्शन जो हमने दिए थे वो एग्जीक्यूट कैसे होते हैं। ऊपर आते हैं, यहाँ पर पहले से कुछ ना कुछ स्पेस एलोकेट की गई होगी, पहले से कुछ ना कुछ पहले से ही एलोकेट की गई होगी, और वो किसके लिए की गई है देखो मैं यहाँ पर तीन एलिमेंट्स बना रहा हूँ। मैं आपको पहले बता दूं कि ये एक बत्तीस बिट का आर्किटेक्चर है, तो इसमें जो मेमोरी होगी वो वर्ड एड्रेसेबल है, मतलब एक वर्ड चार बाइट्स का है। और 64 बिट का अगर आर्किटेक्चर होता तो एक वर्ड जो है वो आठ बाइट्स का होता। और जो मैंने रजिस्टर बताया आपको E I P, E B P, E S P, ये सब बत्तीस बिट के आर्किटेक्चर में होते हैं। अगर आप अगर आप 64 बिट में जाओगे तो वो R I P, R S P ऐसे टाइप के होंगे। अब यहाँ पर ये जो मैंने रिजर्व करके रखे हैं ना, ये मेन के लिए नहीं है, अभी मेन फंक्शन नहीं आया है, तो मेन के पहले भी कुछ ना कुछ Call Stack में रहता है। वो क्या रहता है? ये होता है आपका run time execution frame. Exact नाम क्या है इसका वो मुझे भी याद नहीं आ रहा है, लेकिन रन टाइम से कुछ मिलता जुलता है तो वो आप देख लेना, लेकिन ये पहले से एलोकेट होता है। अब मेन को भी किसी ने कॉल किया होगा, चाहे वो आपका कर्नल हो चाहे कोई भी हो, तो उसके लिए सबसे पहले जो चीज़ एलोकेट होती है यहाँ पे वो है EBP. EBP अभी मैं इसको नहीं बता रहा हूँ, लेकिन मैंने आपको बोला था कि EBP जो है वो बेस पॉइंटर होता है, इसको आप EFP फ्रेम पॉइंटर भी बोल सकते हो, लेकिन ये सबसे पहले ऐड होता है आपके Stack Frames में। ये इसके ऊपर डिस्कशन बाद में कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो ESP है आपका यहाँ पे पॉइंट करेगा, क्योंकि टॉप ऑफ द स्टैक यही है, तो ESP जो है वो यहाँ पे पॉइंट करेगा, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर मैं आपको मेन का बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मेन में क्या हुआ था कि मैंने दो वेरिएबल्स, दो लोकल वेरिएबल्स डिक्लेयर किए थे, आपको अगर याद होगा ए और बी के नाम से, तो दो लोकल वेरिएबल्स डिक्लेयर किए थे। तो वही मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे लोकल वेरिएबल्स के लिए जो मेमोरी है वो यहाँ पर स्टैक में एलोकेट होगी। तो आपको यहाँ पे दो एलिमेंट्स मैं आपको ऐड करके दिखा रहा हूँ यहाँ पे। तो ये उल्टे ऑर्डर में एलोकेट होते हैं, मतलब पहले आपने ए लिया था तो ये पहले बी एलोकेट होगा, उसके बाद ए यहाँ पे एलोकेट होगा। तो यहाँ पर आप हायर एड्रेस से लोअर एड्रेस पे जा रहे हो, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ फिर से। उसके बाद आपने क्या किया है, आपने फंक को कॉल किया है। अब फंक को कॉल किया है तो उसके लिए जो चीज़ें हैं यहाँ पर थोड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली। अब जो है EIP यहाँ, सॉरी ESP यहाँ पे है, अभी ESP यहाँ पे है, अभी आपने फंक कॉल नहीं किया। अब आप फंक कॉल करोगे तो उसके पहले एक इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको मेन के Stack Frames में ऐड करनी पड़ेगी, वो है रिटर्न एड्रेस। यहां पर देखिए जब आप फंक पे जाओगे और वहां से वापस आओगे तब कहां से एग्जीक्यूशन स्टार्ट करना है, रिटर्न जीरो से हमको पता है, लेकिन आपके सीपीयू को कैसे पता होगा कहां से स्टार्ट करना है? जो रिटर्न जीरो है उसकी एड्रेस मेरे को ऐड करनी पड़ेगी, स्टोर करनी पड़ेगी, तो वो कहां पे स्टोर करूंगा मैं? वो मैं स्टैक पे स्टोर करूंगा। अब स्टैक पे मैं पुश कर दूंगा रिटर्न एड्रेस। कैसे मिलेगी मुझे रिटर्न एड्रेस? अब ये जो फंक ए बी है उसका एड्रेस मुझे पता है। अब उसके बाद एक मैं ऐड कर दूंगा उसमें तो मुझे रिटर्न जीरो मिल जाएगा। तो एक ऐड करने के बाद जो चीज मुझे मिली है वही मैं डाल दूंगा यहाँ पे, पुश कर दूंगा अपने स्टैक में। यहाँ पर आप देखिए मैं पुश कर रहा हूँ रिटर्न एड्रेस, रिटर्न एड्रेस। तो ये मतलब ये मेन के Stack Frames में है, ठीक है। ये जो पूरा मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है ना, ये यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये मेन का Stack Frame है। अब उसके बाद जो Stack Frame होगा, मैं इसको छोटा कर लेता हूँ। अब यहाँ पे ऐड होगा आपका जो फंक है उसका Stack Frame. अब यहाँ पर सबसे पहले चीजें क्या करनी होती है, यहाँ पर आपने रिटर्न एड्रेस ऐड की तो अब ESP जो है यहाँ पे है, ठीक है। उसके बाद अब क्या ऐड होगा, अब मैंने आपको बेस पॉइंटर के बारे में बताया था, जो मेरा ये बेस पॉइंटर है इसका क्या काम होता है, अब इसका काम आपको अभी समझ में आएगा। तो जो EBP है, मैं क्या करूंगा कि जो पुरानी वैल्यू है EBP की, ये जो यहां पर स्टोर्ड है उसको मैं पुश कर दूंगा स्टैक पे, यहां पे EBP। अब ये जो वैल्यू है ये ओल्ड वैल्यू है, ये मेन की वैल्यू है, ये मेन का जो EBP था ना उसकी वैल्यू मैं स्टोर करूंगा यहाँ पे EBP के नाम से, मेन का EBP। अब ESP कहाँ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो मैं मतलब जो पुरानी वाली वैल्यू थी ना EBP की, वो मुझे यहाँ पर स्टोर करनी पड़ेगी। तो मैं स्टोर कर रहा हूं क्योंकि मुझे उसको अपडेट करना है। यहाँ पर दो चीजें मैंने बोला था कि एक होती है एड्रेस, एक होती है एक्चुअल डेटा। तो जो EBP है वो इस एड्रेस में स्टोर हो गया है, लेकिन इस एड्रेस को कौन होल्ड करेगा? इस एड्रेस को मैं अपडेट कर दूंगा तो यहां पर जो है आपका जो EBP है वो यहां पर आ जाएगा। अब आपको EBP को अपडेट करना है, उसको पॉइंट कराना है इस वैल्यू पे, और ये वैल्यू पहले से आपको पता है किसकी है, ESP की। तो दो काम आपने किए नया जब फंक्शन कॉल आपने किया। सबसे पहले आपने रिटर्न एड्रेस स्टोर की, ठीक है, पुराने वाले में। फिर उसके बाद आपने पुराना जो EBP था उसको पुश किया स्टैक पे, और फिर तीसरा काम किया आपने ESP की वैल्यू EBP में कॉपी कर ली। तो EBP update हो चुका है। अब EBP यहां पे नहीं है, मतलब पहले EBP यहाँ पे पॉइंट कर रहा था लेकिन अब यहाँ आ चुका है। तो इसके लिए मुझे EBP पहले स्टोर करना पड़ेगा पुराना वाला, तो उसके बाद फिर मैं इसको यहाँ पर लेके आऊंगा। अब उसके बाद मैं यहाँ पर Stack Frame चेंज कर चुका हूँ। ये जो Stack Frame है मेरा, ये मेरे फंक का है। उसके बाद जो फंक फंक में भी था कि सी और डी आपने एलोकेट किया था, तो जो डी है वो यहाँ पे आएगा।
और जो सी है वो यहाँ पे एलोकेट हो जाएगा। उसके बाद उसने क्या किया है, मुझे यहाँ पर देखना पड़ेगा। उसके बाद इसने कुछ कुछ यहाँ पर कॉल किया होगा, उसके बाद रिटर्न कर लेगा ये, ठीक है। अब यहाँ पे जो ESP है वो इस जगह पे है, मैं आपको ESP इस जगह पे है, टॉप ऑफ द स्टैक। अब EBP का काम क्या है, मैंने यहाँ पर EBP डाल तो दिया है, लेकिन इसका काम क्या है, ये जो Stack Frame है ये आपका फंक का है, फंक का Stack Frame है ये। अगर आपको समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, मैंने बहुत ख़राब डायग्राम बनाया है यहाँ पे। तो यहाँ पर मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ एक नए पॉइंट से। ये जो है मेरा EBP से लेके रिटर्न एड्रेस तक, ये जो है ये मेरा मेन का है, और यहाँ से जो है नीचे तक कहीं तक भी गया हो, कुछ कुछ एलोकेट किया गया हो, कुछ कुछ काम किया गया हो। यहाँ पर ऐसा नहीं कि लोकल वेरिएबल्स स्टोर होते हैं आपके Stack Frame में, बहुत सारे रजिस्टर्स की वैल्यू यहाँ पे भी स्टोर होती है, बहुत सारे और होते हैं, E A X, E A P, E B P, मतलब EBP नहीं, और E D X, E B X, बहुत सारे होते हैं, तो वो भी डेटा स्टोर करते हैं कुछ कुछ काम करने के लिए। अब EBP मैंने यहाँ पर क्यों लिखा हुआ है, क्या काम है इसका EBP का, यहाँ पर देखिए। अब जब भी मैं रेफरेंस करूंगा, ये जो D है, जब भी मुझे इसकी वैल्यू चाहिए होगी तो मैं कैसे रेफरेंस करूंगा, यहाँ पर जो EBP है इसमें मैं इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड जो आपने पढ़ा होगा रजिस्टर एड्रेसिंग मोड में, वो मैं यहाँ पर अप्लाई करूंगा, जो कि कैसे लिखा जाता है, परसेंट साइन से, परसेंट EBP, ठीक है। तो EBP का जो एड्रेस है वो आपको अगर रेफरेंस करना है तो आप ये जो परसेंट का साइन है उससे करोगे। अब यहां पर अब मुझे D को एक्सेस करना है तो मुझे यहां पर सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा माइनस फोर, तो ये हो गया आपका D का एड्रेस। माइनस फोर क्यों किया मैंने, क्योंकि आपको पता है कि हायर एड्रेस से लोअर एड्रेस पे जा रहे हैं तो एड्रेस माइनस करना पड़ेगा। माइनस फोर बाइट्स क्यों किया, क्योंकि एक वर्ड का साइज फोर बाइट है। अब अगर मुझे C को एड्रेस करना है यहाँ पे तो मैं माइनस एट करूंगा, जाहिर सी बात है माइनस एट करूंगा ना EBP में। तो मेरा बताने का ये मकसद है कि जो भी चीज आप अगर रेफरेंस करना चाह रहे हो अपने Stack Frame में, वो आप EBP से करते हो। EBP is a reference, it it is an indirect addressing reference जो आप यूज कर सकते हो हर चीज को एड्रेस करने के लिए। अब रिटर्न एड्रेस जो है वो भी आपका प्लस फोर ई करने से आएगा, प्लस फोर EBP करने से आ जाएगा आपका रिटर्न एड्रेस, क्योंकि उसके जस्ट ऊपर में है ना, आप आप देखो EBP के ऊपर में है। अब यहाँ पे चलो ठीक है, ये ये तो काम हो गया अपना। जब आप कंट्रोल रिटर्न करोगे तो कैसे रिटर्न होगा, मतलब फंक जब एग्जीक्यूशन अपना खत्म कर लेगा तब जो काम है वो कैसे होगा। मैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आपको दिख रहा है, मेरे ख्याल से दिख रहा होगा।
तो फिर से मैं वही काम कर रहा हूँ। अब ई जो फंक है उसने एग्जीक्यूशन कंप्लीट कर लिया अपना, अब क्या होगा, पॉप कैसे होगा? तो यहाँ पर मैंने एग्जैक्ट जो स्टैक है वो कॉपी कर लिया है। अभी कहाँ है, जो ESP है वो यहाँ पे है। अब अगर मुझे फंक को फंक से रिटर्न करना है तो मैं क्या करूँगा, जो EBP था जो यहाँ पे पॉइंट कर रहा था उसकी वैल्यू मैं कॉपी कर लूँगा ESP में। तो EBP और ESP दोनों यहाँ आ जाएंगे और जो ये वाला ESP है वो ख़त्म। अब आप बोलोगे कि जो C है, जो D है और जो और भी यहाँ पर कुछ कुछ स्टोर होगा फंक के लिए, वो कहाँ गया? अब कहाँ गया वो मुझे नहीं पता, वो गार्बेज हो गया मेरे लिए। अब मैं उसको एक्सेप्ट नहीं करूंगा। अब मेरा टॉप ऑफ the stack जो बोल रहा है मेरे पास बस वहीं तक है मेरे Call Stack में, उसके नीचे जो भी है वो मुझे नहीं पता, वो अब मैं डी एलोकेट कर चुका हूं, ठीक है। तो तभी आप देखते हो जब आप नया कुछ अगर एलोकेट करोगे स्टैक में, मतलब कोई नया फंक्शन कॉल करोगे या कुछ नया वेरिएबल अगर डिक्लेयर करते हो तो उसमें गार्बेज वैल्यू आती है, क्योंकि पहले से वैल्यू जो यहाँ यहाँ पे है वो मैंने ओवरराइट नहीं की है। मैंने यहाँ पर सिंपल इसको मतलब बोल सकते हो कि नकार दिया है या इसको बॉयकॉट कर दिया। अगर मैं ओवरराइट करने जाऊंगा तो एक्स्ट्रा सीपीयू साइकिल्स एग्जीक्यूट होंगे तो वो उसमें टाइम लगेगा और मेहनत भी खर्च होगी, तो वो काम का नहीं है, इसलिए मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया और ESP को नी, नीचे कर लिया। अब उल्टा काम करना है सिंपल, ESP को आपने नीचे कर लिया है, टॉप ऑफ the stack यही है आपका। उसके बाद जो EBP है, पुरानी वैल्यू पुरानी वैल्यू जो है EBP की वो आप रिस्टोर कर लो, तो EBP यहाँ पर आ जाएगा, सॉरी हाँ EBP जो है यहाँ पर आ जाएगा, फिर से वहीं पे आ गया। और अब जो है B जो है या A जो है या जो रिटर्न एड्रेस है वो भी अगर आप मतलब करना चाहते हो रेफरेंस तो आप यहाँ के EBP से कर सकते हो। और उसके बाद जो रिटर्न एड्रेस है ये जो है यहाँ पे EBP भी पॉप हो जाएगा, ठीक है, ये वाला पॉप हो जाएगा क्योंकि ये यहाँ पर आ चुका है। और अब जो रिटर्न एड्रेस है यहाँ पे आपकी, और अब जो रिटर्न एड्रेस आपकी यहाँ पे है वो आप यूज कर लोगे पता करने के लिए कि नेक्स्ट एग्जीक्यूशन कहाँ से स्टार्ट करना है, ये रिटर्न एड्रेस बता देगा आपको, ठीक है। तो ये जब आप एक्सप्लॉइट करते हो तो आप ये देखो कि जब एलोकेट करते हो चीज़ों को, ये जो सी है, सी वेरिएबल की वैल्यू आपको यहाँ पे एलोकेट करनी कितनी, वो आप बताओगे पहले से। ये जो साइज़ है बफर का, कि जो सी का साइज़ है वो क्या है, फिलहाल मैंने उसको इंटीजर लिया है तो हो, हो सकता है उसमें चार बाइट्स एलोकेट हों कि आठ बाइट्स एलोकेट हो, डिपेंड करता है अलग अलग सिस्टम्स पे। लेकिन अगर मैं बोलूँगा कि सी में मैं वैल्यू स्टोर कर रहा हूँ पचास या साठ तक की, अगर उतना मैं यहाँ पर एलोकेट नहीं किया उसी के लिए, लेकिन वो मैं स्टोर कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं बता दूं कि जो मतलब वैल्यूज़ डलती हैं वो इस डायरेक्शन में डलती हैं, सी से डी बोल सकते हो, मतलब हायर एड्रेस की तरफ। जिस जिस डायरेक्शन में स्टैक एलोकेट होता है ना, ग्रो होता है ना, उसके उल्टे डायरेक्शन में आपकी वैल्यू स्टोर होती है। तो यहाँ पर देखो कि मैंने सी से डालना चालू किया, कुछ बड़ा सा इनपुट दिया, तो यहाँ पर वो क्या करेगा, एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जो EBP है उसके पास आ जाएगा, वो EBP की जो एड्रेस है वहां पे आ जाएगा, तो EBP overwrite हो सकता है। अब उसके बाद देखो क्या है रिटर्न एड्रेस।
यही चीज़ हमारा कंसर्न है कि हमको ये ओवरराइट करना है। तो ये भी एक पॉइंट आने के बाद ओवरराइट हो सकता है, और ये भी हो सकता है कि इसको समझ में ना आए कि जो आपने एड्रेस दी है, जो आपने ओवरराइट कर दी है, वो कहाँ पे है, तो वो सेगमेंटेशन का फॉल्ट देगा। लेकिन अगर आप केयरफुली पता कर लो कि जो सी है उससे रिटर्न एड्रेस कितना दूर है, तो फिर आप स्पेसिफिकली क्राफ्ट कर सकते हो एक पेलोड और वहां पर आप स्टोर कर लो पहले, उसके बाद फिर आप रिटर्न एड्रेस में ऐसी वैल्यू डाल दो जो आप चाहते हो, जो आपको पता है कि शेल कोड की है आपकी, वो डाल दो और फिर वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो सिंपल ऐसे ही काम करता है। और ये था आपका स्टैक, Call Stack का जो Call Stack का जो स्ट्रक्चर है वो ये है। तो ये ऐसी है, मुझे नहीं पता आपको समझ में आया कि नहीं आया, लेकिन जो समरी है वो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। जो एलोकेशन है आपका वो ऐसे हुआ है, ये आपका रिटर्न एड्रेस है, ये आपका EBP है और ये आपका रिटर्न एड्रेस है, और यहाँ पर आपके जो वैल्यूज़ हैं वो एलोकेट हुई हैं यहाँ पे। ये सी है मान लो, तो जब भी आप सी में कुछ वैल्यू डालोगे, अगर आपको पूछा जाए तो वो क्या है, इस तरफ जाएंगी, और अगर आपने सी को बाईपास कर लिया तो डी पे आ जाएंगी, या, या जो भी एलोकेशन है। उसके बाद एक टाइम के बाद वो EBP को ओवरराइट कर देगी, उसके बाद रिटर्न एड्रेस को कर देगी, और यही हमारा कंसर्न है, यही चीज़ हमको करनी है। तो ये है आपका Call Stack, और बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने कोशिश की है बताने की, और ये मैंने सब कुछ नहीं बताया है, बहुत सारी और चीज़ें होती हैं इसमें, लेकिन अभी कंसर्न नहीं है, हम लोग कोर्स नहीं बना रहे हैं, सिंपल जो आपको ओवरफ्लो में सीखना है वही मैं आपको बता रहा हूँ। और फिर से बोल रहा हूँ कि अलग-अलग आर्किटेक्चर में, अलग-अलग वेंडर्स में ये अलग-अलग हो सकता है, लेकिन ओवरऑल जो जनरल है वो मैंने आपको बता दिया है। खैर ठीक है, यही है हमारे इस वीडियो में। काफ़ी लंबा हो गया, मेरे ख्याल से काफ़ी लोगों ने देखा भी नहीं होगा। I hope अगर आप यहाँ तक आए हो तो कंग्रेचुलेशंस, आप महान हैं। बस इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दें, और आगे वीडियोस आते रहेंगी buffer overflow में। बस ये शुरुआत है, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सी प्रोग्राम्स देखेंगे कि कैसे ओवरफ्लो काम करता है उनमें। ठीक है, तो बस देखते रहिए, सीखते रहिए और गुड बाय।